हेलो फ्रेंड तो आज मैं बनाने वाली हूँ बालूशाही, एकदम हलवाई जैसी, परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ, crispy, करारी, रस भरी। तो आप वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए तो आपको सारे टिप्स अच्छी तरह से समझ में आएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है। आप मेज़रमेंट देखते जाइएगा तो जो हमारी बालूशाही है वो एकदम crispy बनेंगी। उसके बाद मैंने आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है। मैंने बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं किया है, बेकिंग पाउडर डाला है। दो चम्मच मैं इसमें दही डाल रही हूँ। दही बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं है। और 60 एम एल में इसमें मेल्टेड देसी घी डाल रही हूँ। आप फॉर्चून ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बालूशाही में देसी घी ही डलता है, उससे जो हमारी बालूशाही है वो बहुत ही ज़्यादा crispy बनती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह से मोयन कर लिया है, अच्छे से मल लिया है। बहुत ज़्यादा नहीं मसला है, नहीं तो जो हमारे लेयर्स हैं ना वो अच्छे से नहीं आएँगे। तो मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एकदम डो बना लेती हूँ। एकदम सॉफ्ट डो बनाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं बनाना है। तो आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमारा जो सॉफ्ट डो है वो बनाकर रेडी कर लिया है। बहुत ज़्यादा मसलना नहीं है हमने, क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा मसलेंगे तो जो मैदा है ना वो बहुत हार्ड हो जाता है और हमारी जो बालूशाही है वो crispy नहीं बनेंगी। तो आप देख सकते हैं मैंने डो बना लिया है और इसे 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया है। तो अब हम बनाने वाले हैं चाशनी, जब तक हमारा डो रेस्ट होता है। तो उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है और जिस मेज़रमेंट से मैंने मैदा को मेज़र मेज़र किया था ना, उसी मेज़रमेंट से मैंने डेढ़ कप भर के इसमें चीनी ले ली है और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और उसके बाद मैंने 10 से 12 केसर के धागे डाल दिए हैं। केसर टोटल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारी जो चीनी है वो अच्छी तरह से घुल गई है और मुझे इसे पकाते हुए लगभग 4 से 5 मिनट हो गए हैं। और आप देख पा रहे हैं इसमें एक तार की चाशनी बन रही है। बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं करनी है, ये ठंडी होगी तो थोड़ी सी गाढ़ी और हो जाएगी। तो चाशनी बनकर रेडी हो गई है और डो के लिए भी 20 मिनट हो गए हैं। डो को मैंने निकाल लिया है और इस तरह से मैं इसे कट करके लेयर करूँगी। तो आप देख सकते हैं मैं इस तरह से इसे कट करती जा रही हूँ और इसे ऊपर ऐसे रखती जा रही हूँ हाथों से प्रेस कर करके। आप चाहे तो चाकू से कट ना करें, एक दूसरे इसे फैलाते जाएँ और ऐसे फोल्ड करते जाएँ। तो आप देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे से लेयर आ रहे हैं। इसी तरह से मैं आप देख रहे हैं ये कितने अच्छे से पूरा ढेर सारे इसमें लेयर ही दिख रहे हैं। इसी तरह से मैं इसे लंबा सा फैला लेती हूँ। इसे मोड़ना नहीं है, रोल नहीं करना है। अगर हम रोल करेंगे ना तो जो हमारी बालूशाही है ना वो crispy नहीं बनेगी। मैंने इसे लंबा लंबा कर लिया है और मैं चाकू की हेल्प से जितनी बड़ी बड़ी हमें बालूशाही बनानी है ना उतना हमने पेड़ा कट कर लिया है।
आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से मैं आपको एक बालूशाही बनाकर दिखाती हूँ। तो हमें रोल नहीं करना है, हल्का सा हाथों से इसे मिक्स करना है और बस इस तरह से इसे आ, मोड़ते जाना है। आप देख सकते हैं फोल्ड करते जाना है। मैंने इसे रोल नहीं किया है। आप देख पा रहे हैं कि ये हमारी जो बालूशाही है बनकर रेडी हो गई है। आप इसी तरह से और जितना भी हमारा डो है उसकी बालूशाही बना लें। मैंने एक और बना लिया है, आप देख सकते हैं। मैंने बहुत ज़्यादा ना रोल किया है ना बहुत ज़्यादा हमारे मैदा को मसला है। तो मैंने एक पैन रेडी कर लिया है जिसमें मैंने ऑयल डाला है लगभग 700 ml और आप देख रहे हैं कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, इसमें एकदम छोटे-छोटे से बबल्स आ रहे हैं एकदम धीरे से, क्योंकि जो हमारी बालूशाही है ना उनको पकने में काफ़ी टाइम लगता है, लगभग 10 से 15 मिनट। तो आप देख सकते हैं हमारी जो बालूशाही हैं लगभग 10 से 15 मिनट हो गए हैं और मैंने इन्हें पलट दिया है। एकदम आराम से सिकने दें इन्हें। अगर आप जल्दीबाजी करेंगे तो जो हमारी बालूशाही है वो अंदर से कच्ची हो जाएंगी और ऊपर से बस सिक पाएंगी, तो ये खाने में एकदम कड़क हो जाएंगी, टेस्टी और crispy नहीं लगेंगी। तो आप देख सकते हैं हमारी जो बालूशाही है उन्हें 10 से 15 मिनट हो गया है और एकदम बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं, एकदम बढ़िया से सिक गई हैं। अब मैं इन्हें डायरेक्ट चाशनी में डाल दूंगी। इसी तरह से जितनी भी हमारी बालूशाही हैं उनको भी मैं सेक लेती हूँ। और आपको क्या करना है कि पहले गैस को ऑफ कर देना है। जो हमारा ऑयल है ना बहुत ज़्यादा गर्म होगा, जब ऑयल एकदम टेम्परेचर पर आ जाएगा तब आप और हमारी जो बालूशाही हैं उन्हें सेक लें। तो आप देख सकते हैं मैंने चाशनी में हमारी बालूशाही को डाल दिया है और एक तरफ लगभग मैं 4 से 5 मिनट तक इसको डले रहने दूंगी, जिससे जो चाशनी है वो अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो जाएगा इसमें। आप देख सकते हैं 4-5 मिनट हो गए हैं और मैंने हमारी बालूशाही को पलट दिया है इसमें ही, और 3-4 मिनट इसमें ही डली रहने दूंगी मैं। तो 3-4 मिनट हो गए हैं और हमारी बालूशाही में अंदर तक अच्छे से चाशनी चली गई है। और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ, प्लेटिंग कर लेती हूँ इसकी। आप देख रहे हैं कितनी अच्छी दिख रही है, एकदम टेस्टी और यमी। जब ये दिखने में इतनी टेस्टी लग रही है तो खाने में कितनी टेस्टी होगी। फ्रेंड, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अब दिवाली आ रही है तो दिवाली में हम बाहर से जो मिठाइयाँ लाते हैं वो इतनी ज़्यादा शुद्ध और प्योर नहीं होती हैं। हम जो घर में बनाते हैं वो काफ़ी प्योरिटी के साथ बनाते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, आपकी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, मेरी मेहनत आपको कैसी लगती है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। Thank you.